तो भईया पाकिस्तानी टीम के लिए सबसे बड़ा मुकाबला होने वेला है Pakistan versus New Zealand के हिमाबायन Pakistan के लिए ये डू ये डाटाइ का मैच है करो या मरो अगर Pakistan टीम हार गी तो Pakistan टीम समी फैनल की रेश से बाहर हो जाएगी अगर Pakistan जीत गई तो Pakistan टीम समी फैनल में कौलिफाइव कर जाएगी इतने में पाकिस्तानी रावल पिंडी एक्स प्रैक्स श्वेब अक्तर ने पाकिस्तन टीम को तीन ऐसे मश्वरे दे दिये अगर उन पर अमल कर लिया तो पाकिस्तन टीम किसी भी सूरत नहीं हार सकती असलाम आलेकुम दोस्तों मैं हूं मस्यव अली और आप देख रहे हैं मस्यव स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल जो दोस्त इस वीडियो पे न्यू आया है उन से चोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए और साथ मजूद बैल आइकन को प्रेस कर दीजी ताकि स्पोर्ट्स एलेटेड वीडियो आपको डेली बेस पर मिलती रहे तो भी यह रोवल पिंडी एक्सप्रेक्स शुए बखतर ने कहा है कि अगर पाकिस्तान टीम ने टॉस जीता तो पाकिस्तानी टीम पहले बैटिंग करे अगर पाकिस पाकिसान टीम ने 300 रंस कर लिया तो पाकिसान टीम किसी भी सूरत नहीं आर सकती है अगर पाकिसान टीम ने 270 रंस भी कर लिया तो पाकिसान टीम असानी के साथ जीत सकती है और दूसरी बात शुए बखतर ने कहा है कि पाकिसान टीम को मैच जीतने के लिए फिल्डिंग पे समझ सकते साउथ अफरीका की वर्ल्ड काप में अच्छी पर्फार्मेस नहीं थी लेकिन न्यूजिलैंड इस वक्त वर्ल्ड काप में टॉप पर है और सबसे ज्यादा अच्छी पर्फार्मेस न्यूजिलैंड की है इसलिए न्यूजिलैंड को हलके में लेना गलत है पाकिस्तानी टीम को अपने confidence के साथ मैदान में उतरना चाहिए शिकस्त का डर लेकर नहीं उतरना चाहिए पाकिस्तान टीम को जीत का जजबा लेकर मैदान में उतरना चाहिए और टीम spirit पर टीम खलाडियों में मजूद हो और इतमनान और एकठे होकर पाकिस्तान टीम के वडियों में तब तक के लिए मुझे अपनी द्वाओं में दूरूर याद रखना अल्ला हाफीज